अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, या फिर ये जानना चाहते हैं कि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक भी है या नहीं है, और अगर लिंक है तो कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, तो ये सब कुछ बताने वाले हैं हम इस वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ब्राउज़र में आपको टाइप करना है UIDAI, बस इतना लिखेंगे और सर्च करेंगे तो आपके सामने जो UIDAI यानी आधार कार्ड की जो पहली वाली लिंक दिख रही है, इसे आपको ओपन कर लेना है। इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से भी सीधे इस पर आ सकते हैं। स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आएंगे, आपको बहुत सारे इसमें ऑप्शन दिखाई देते हैं। सबसे पहले आपको एक जो आधार सर्विस ये वाला जो ऑप्शन है, इसमें आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा नंबर वन पर वेरीफाई एन आधार नंबर, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करते हैं थोड़ी सी लोडिंग होती है, ये साइट कुछ कई बार थोड़ा सा स्लो चलती है, इसलिए थोड़ा सा लोड होने में टाइम लग सकता है। लोडिंग होने जाने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। इसमें आपको आपका जो 12 डिजिट का आधार कार्ड नंबर होता है वो आधार कार्ड नंबर यहाँ पर फिल करना होता है। उसके बाद में जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है सेम ऐसा के ऐसा ही आपको यहाँ पर लिख देना है। अगर कैपिटल लेटर में है कैपिटल में है, स्मॉल में है तो स्मॉल में ऐसा के ऐसा लिख देने के बाद आपके सामने जो एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है प्रोसेस टू वेरीफाई, इस पर आपको क्लिक कर देना है। कार्ड नंबर और जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है ये फिल कर दिया है। प्रोसेस टू वेरीफाई पर क्लिक करेंगे, थोड़ी सी लोडिंग होगी, उसके बाद में हमारा सामने हमारा रिजल्ट खुलकर आ जाएगा। इस तरह का इंटरफेस आपके सामने नजर आएगा। इसमें लिखा है Aadhaar verification complete, your Aadhaar number is exist, मतलब ये आधार नंबर आपका जो मान्य है। उसके बाद में इसमें लिखा है एज बैंड, यानी जिन जो आधार नंबर हमने दिया है वो आधार कार्ड वाले यानी आधार कार्ड धारक की उम्र 30 से 40 के बीच में है, उनका जेंडर मेल है, स्टेट जो है कि उनका लिखा हुआ है। उसके बाद में जो मोबाइल नंबर है उनका मोबाइल नंबर यहाँ पर दिया हुआ है। आखिरी के 3 डिजिट्स आपको देखने को मिलेंगे, बाकी के सिक्योरिटी रीज़न के कारण यहाँ पर हाइड कर दिए गए हैं, ये नंबर नहीं दिखाए जाते हैं। अब ये 3 डिजिट से आप पता लगा सकते हैं कि आपका कौन सा मोबाइल नंबर जो है कि इसमें आधार कार्ड में जुड़ा हुआ है। तरह से आप देख सकते हैं, अगर यहाँ पर कुछ भी अगर नम यहाँ खाली आता है यानी कुछ भी लिखा हुआ नहीं आता है तो ये समझिए कि आपके आधार कार्ड में कोई सा भी मोबाइल नंबर लिंक नहीं है। लेकिन अगर यहाँ पर जैसे कुछ इस तरह का क्रॉस मंडा हुआ आता है और आखिरी के 3 डिजिट्स आपको देखने को मिले मिलते हैं तो ये समझिए कि आपका मोबाइल नंबर लिंक है और ये वाला मोबाइल नंबर लिंक है। अब ये आपको याद कर लेना है कि कौन सा मोबाइल नंबर है ये आपका लिंक है। अगर ये मोबाइल नंबर आपका बंद हो गया है या खो गया है या कुछ भी कारण से कुछ बंद है तो आप इसे सिंपली आधार सेंटर पर जाकर वहाँ से चेंज करा सकते हैं, बहुत ही आसानी से वहाँ पर चेंज हो जाएगा। इस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन से दो मिनट में देख सकते हैं कि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं है, और है तो कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। इस तरह के वीडियो देखने के लिए जुड़ रही है हमारे साथ। ये वाला वीडियो कैसा लगा, वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को कीजिए लाइक, चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। धन्यवाद।